नमस्कार, मैं हूं तन्वी सिन्हा और आप देख रहे हैं biz tak. दोस्ती और कारोबारी रिश्ते का मजबूत ताना बाना तैयार करने बोरिस जॉनसन भारत आए हैं। जाहिर है वर्तमान के साथ नजर इतिहास पर भी है। साबरमती आश्रम पहुंचे बोरिस जॉनसन ने महात्मा गांधी को नमन किया, चरखा चलाया, सूत काता। विजिटर बुक में लिखा कि उस महात्मा के आश्रम में आना सौभाग्य की बात है जिसने सत्य और अहिंसा के सिद्धांत से दुनिया को बदलने के लिए प्रेरित किया। आजादी के बाद करीब 70 वर्षों में ब्रिटेन और भारत के रिश्ते प्रगाढ़ हुए हैं। बोरिस जॉनसन का इरादा इस रिश्ते को बिजनेस के मामले में भी नई ऊंचाइयां देने का है। बोरिस जॉनसन का लक्ष्य भारत के साथ कारोबार को 3 लाख करोड़ तक ले जाने का है। इसी सिलसिले में बोरिस जॉनसन गुजरात के उद्योगपतियों से मिले। अडानी ग्रुप के चेयरमैन से करीब एक घंटे तक बात हुई। ब्रिटिश पीएम के दौरे पर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पर मुहर लगनी है। इसे नए युग की ट्रेड डील कहा जा रहा है। इसमें गुड्स एंड सर्विसेज और निवेश तो होगा ही, साथ ही intellectual property rights, geographical indication और सतत विकास को भी शामिल किया जाएगा। भारत और ब्रिटेन के कारोबार का दायरा पिछले दो दशक में तेजी से बढ़ा है, लेकिन दोनों देश इसे नई ऊंचाइयां देना चाहते हैं। भारत और ब्रिटेन के बीच पिछले 20 साल में आयात निर्यात तीन गुना से ज्यादा हुआ है। ब्रिटेन भारत का चौथा सबसे बड़ा निवेशक है। प्रत्यक्ष विदेशी निवेश में ब्रिटेन की हिस्सेदारी करीब छह फीसदी है। इसी तरह भारत ब्रिटेन में तीसरा सबसे बड़ा निवेशक है। भारत के निवेश से ब्रिटेन में एक दशमलव एक छह लाख से ज्यादा नौकरियां निर्मित हुई है। जानकार मान रहे हैं कि जॉनसन अपने देश में महंगाई कंट्रोल करने के लिए भारत के साथ ट्रेड को बढ़ावा देने के लिए इस दौरे पर है। इस दौरे में ग्रीन टेक्नोलॉजी, हाई स्किल वाली नौकरियों के अवसर और नॉलेज शेयरिंग पार्टनरशिप पर भी चर्चा हो सकती है। साथ ही भारत के साथ डिफेंस पार्टनरशिप बढ़ाने पर भी चर्चा होगी। भारत ब्रिटेन का पंद्रहवां सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है, यानी व्यापारिक साझेदार है। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक साल 2020-2021 में दोनों देशों के बीच करीब एक लाख करोड़ का कारोबार हुआ, जिसमें भारत ने करीब साठ हजार करोड़ के उत्पाद ब्रिटेन को निर्यात किए। उसके बदले भारत ने ब्रिटेन से सिर्फ छत्तीस हजार करोड़ का सामान आयात किया। साल 2019-2020 में भारत और ब्रिटेन के बीच एक लाख आठ हजार करोड़ का व्यापार हुआ, जिसमें भारत ने ब्रिटेन को इकसठ हजार करोड़ के करीब निर्यात किया। इसके बदले भारत ने ब्रिटेन से सिर्फ सैंतालीस हजार करोड़ के उत्पादों का ही आयात किया। भारत ब्रिटेन के बीच एक लाख तीस हजार करोड़ के कारोबार को बोरिस जॉनसन दोगुना से ज्यादा बढ़ाना चाहते हैं। यह आंकड़ा कारोबारी साल 2021 का है। अभी भारत यूके को सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट रेडीमेड कपड़े, टेक्सटाइल फैब्रिक, रिफाइंड ऑयल के अलावा दवाइयां और फार्मास्यूटिकल्स उत्पादों का करता है, जबकि भारत यूके से मोती, कीमती पत्थर, मेटल, मशीनरी, मैकेनिकल उपकरण जैसी चीजों को इंपोर्ट यानी आयात करता है। इसके अलावा ब्रिटेन से इलेक्ट्रिकल मशीनरी और उपकरण भी आते हैं। इतना ही नहीं, यूके से भारत में भारी मात्रा में शराब का आयात भी किया जाता है।
जाहिर है बोरिस जॉनसन के भारत यात्रा का मुख्य मकसद कारोबार है। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही हमारे चैनल biz tak को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।